हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और गाइस, आप देख रहे हैं UNIQ medicine यूट्यूब चैनल, जिस पर हम दवाइयों के बारे में नई नई जानकारी लेकर आते हैं। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम दो Antibiotics Medicine की बात करेंगे। तो यहाँ मेरे हाथ में जो पहली मेडिसिन आप देख रहे हैं वो काफ़ी पॉपुलर है, जो कि Moxikind CV के नाम से आती है, जिसके अंदर एमॉक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लैवुलनेट का कॉम्बिनेशन रहता है और दोनों ही मेडिसिन ड्राई पाउडर फॉर्म में आती हैं, जो कि सस्पेंशन आपको तैयार करना होता है। मतलब डॉक्टर के गाइडेंस के हिसाब से हम इसको सस्पेंशन के रूप में तैयार करते हैं। तो दोस्तों, सेकंड मेडिसिन की अगर हम बात करें तो ये हमारे पास ओमनापिल 50 के नाम से है, जो कि Cefixime Medicine है और ये भी अगेन ड्राई पाउडर फॉर्म में होती है मेडिसिन, और हम इसके अंदर डिस्टिल वाटर को मिक्स करके इसको तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में जानेंगे कि इसके फ़ायदे क्या होते हैं, मरीज़ को कब देते हैं, मतलब बच्चों को ये मेडिसिन कब दी जाती है और इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। इसके बाद में हम इसको बनाना सीखेंगे। दोस्तों, इस मेडिसिन के अगर हम फ़ायदों की बात कर लें तो दोनों ही काफ़ी कॉमन फ़ायदे करती हैं, मतलब दोनों ही मेडिसिन लगभग एक जैसे फ़ायदे करती हैं। जैसे बच्चों को जब भी बॉडी में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने का दोनों मेडिसिन का काम रहता है। बट गाइज़, ये मेडिसिन जो है कभी-कभी डॉक्टर बुखार आने पर या कफ कोल्ड होने पर भी डॉक्टर देते हैं, जो कि जनरली स्टडी के हिसाब से प्रिस्क्राइब नहीं की जाती है, बट डॉक्टर देते हैं और प्रैक्टिकल लाइफ में इसके रिजल्ट भी मिलते हैं। दोनों ही मेडिसिन बच्चों के शरीर में होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन से जो बीमारियां होती हैं, जैसे बच्चों के कान में अगर इन्फेक्शन हो जाता है, बच्चों को निमोनिया हो जाती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो जाता है, यूटीआई वगैरह की समस्या हो जाती है, पेशाब का इन्फेक्शन हो जाता है, और बच्चों को पेट के अंदर कोई इन्फेक्शन फैलता है, बोन्स या जॉइंट्स के अंदर इन्फेक्शन होने लगता है, दांतों का इन्फेक्शन हो जाता है, मसूड़े वगैरह में इन्फेक्शन फैल जाता है, तो ऐसे इन्फेक्शन को ठीक करती है। और गाइज़, ये सिर्फ डॉक्टर की सलाह से दी जाती हैं मेडिसिन। दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ आपको जानकारी देने के उद्देश्य से बना रहे हैं ताकि आपको इनके बारे में प्रॉपर जानकारी हो सके। तो गाइज़, ये जो मेडिसिन है मोस्टली बच्चों को बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर दी जाती हैं, बट कुछ डॉक्टर इनको वायरल इन्फेक्शन होने पर, जैसे कि जब वायरल फीवर वगैरह हो जाता है उस समय भी प्रेस्क्राइब करते हैं और मेडिसिन काम भी करती है, जो कि स्टडी के हिसाब से नहीं की जाती है, बट डॉक्टर प्रैक्टिकल लाइफ में इसको देते हैं। दोस्तों, हमारे बहुत सारे व्यूवर्स की ये डिमांड रहती है कि सर इनको तैयार कैसे किया जाता है, तो चलिए मैं आपको तैयार करके बताने वाला हूँ। तो गाइस, सिंपल मेरे पास एक सिरप मैंने तैयार कर लिया है और एक मेरे पास ड्राई पाउडर की फॉर्म में है। तो दोस्तों, जब भी आप कोई इस तरह का मेडिकेशन लाते हैं तो ये आपको ड्राई पाउडर की फॉर्म में मिलता है और इसके साथ आपको एक एम्पुल भी मिलता है इस तरह का, और अगर एम्पुल ये डिस्टिल वाटर का नहीं मिलता है तो उस कंडीशन में आपको ये करना है कि पानी को अच्छी तरह से बॉईल करना है और उसको ठंडा होने देना है, और ठंडा होने के बाद वो पानी सेम इसकी तरह काम करता है और फिर आपको इसके अंदर मिक्स करना होता है। तो गाइज़ ये ड्राई पाउडर की वायल को, बॉटल को मैंने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद इसकी सील को तोड़ लेते हैं इस तरह से, और सील तोड़ने के बाद आप देख सकते हैं पाउडर की फॉर्म में मेडिसिन आपको मिलती है। सिंपल अब आपको क्या करना है कि जब आप इस तरह का एम्पुल लेकर आते हैं तो इस एम्पुल को आपको तोड़ लेना है, मतलब इसको ओपन कर लेना है और इसके अंदर पानी को डालना है। तो गाइस जब आप इसके अंदर पानी डालते हैं तो लगभग इसके अंदर 20 एम एल हम जो है वाटर को ऐड करते हैं, और 20 एम एल वाटर ऐड करने के बाद में आप देख सकते हैं कि ये जो सिरप है यहाँ तक भर जाता है। और सिरप भरने के बाद इसको अच्छी तरह से वापस से कैप लगा देना है, और कैप लगाने के बाद गाइज इसको बहुत अच्छी तरह से आपको शेक करना है, जिससे कि ये जो मेडिसिन है वो पूरी तरह से मिक्स हो जाए और बच्चों को एक सही डोज मिल सके। तो गाइज़ हमने मेडिसिन को अच्छी तरह से सेक कर लिया है और सेक करने के बाद हम देखते हैं कि इसके अंदर कोई पार्टिकल वगैरह नज़र नहीं आ रहे हैं और दवाई जो है सेफ़ है, काफ़ी मतलब किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है। बट आपको यही ध्यान देना है कि इसको मिक्स अच्छी तरह से करना है ताकि सूखा पाउडर इसके अंदर ना रहे। तो दोस्तों अब ये मेडिसिन बच्चों को देने के लिए रेडी है और आपको ध्यान देना है कि जिस तरह से आपके डॉक्टर गाइड करते हैं, बताते हैं, उस तरह से इस मेज़र कप की मदद से आपको मेडिसिन को नाप कर बच्चों को देना है, जिससे उनको सही डोज मिल सके। तो इस तरह से गाइज़ ये ड्राई पाउडर मेडिसिन तैयार की जाती हैं और जब भी आप कोई ऐसी पाउडर मेडिसिन लेकर आएँ तो बिल्कुल ना घबराएं, इनको अच्छी तरह से तैयार करें और बच्चों को अच्छी तरह से इनका सेवन कराएं, जिससे कि बच्चों को भरपूर फ़ायदे मिल सकें और बच्चे जल्दी जल्दी ठीक हो सकें। तो गाइज़ ये सारी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो कुछ बच्चों में इस मेडिसिन को लेने के बाद उनको उल्टी वगैरह हो जाती है, उल्टी कर देते हैं, बच्चों की स्किन पर रैशेज़ वगैरह हो जाते हैं, या बच्चों को किसी तरह का इरिटेशन होता है, तो मेडिसिन को देना बंद करें, डॉक्टर से सलाह करें, उनकी सलाह से ही मेडिसिन दें। वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं कि इनका एमआरपी क्या होता है। तो गाइज़ यहाँ आप देख सकते हैं Moxikind CV छप्पन सत्तावन रुपये में आपको मिल जाता है। सेम की अगर हम बात करें तो ये भी आपको पचास से पचपन रुपये में मिल जाता है, जो कि आप किसी भी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। गाइज़ ये थी आज की इस वीडियो में इन Antibiotics Medicine के बारे में जानकारी। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा और आप इस वीडियो को भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। तो इन्हीं विशेष के साथ गाइज़ आप और आपका परिवार सेफ रहे। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।